हम रोज़ बाबा की मुरली सुनते हैं, पर रोज़ चेक करते हैं कि आज मुरली से क्या धारण किया। हाँ, रोज़ चेक करते हैं कि बस ऐसे ही मुरली सुनना चेक करते हैं और धारणा चेक नहीं करते। देखो, मुरली भी सुननी है, क्विज़ भी अटेंड करना है, फुल मार्क्स भी लानी है, <laughs> योग भी करना है, लेकिन साथ में ये भी चेक करते रहना है कि हम क्या बन रहे हैं, है ना। क्योंकि ये सब भी क्यों कर रहे हैं? क्योंकि बाबा हमें कहते हैं तुम्हें मनुष्य से देवता बनना है, तो उस बात की भी चेकिंग करनी है कि हम क्या बन रहे हैं, हमारे अंदर दैवी गुण धारण हो रहे या हमारी अवस्था क्या है। मैं आजकल बहुत इस बारे में विचार करती हूँ कि बाबा तो हमें दैवी गुण धारण करने के लिए कहते हैं, लेकिन जो मनुष्य के अंदर भी है ना, जिसको हम लोग इंसान है ना, ह्यूमन वैल्यूज़ कहते हैं या इंसानियत कहते हैं, या एक मनुष्य आत्मा को जो समझ होनी चाहिए, आज देखा जाता है कि उसकी भी समझ नहीं है, है ना। जैसे कई बार हम आजकल सुनते हैं कि मनुष्य है, अब बाबा तो हमें कहते हैं पवित्रता, लेकिन हमें तो इतनी भी अक्ल नहीं है। कई ऐसे चीज़ें देखने में आती हैं दुनिया में कि अपवित्र भी किसके साथ बनना है वो भी नहीं पता चलता <laughs> है ना। आजकल क्या है, किसी के साथ भी संबंध रखते हैं और फिर उस संबंध में कितने प्रकार की एक्सीडेंट्स, कितने प्रकार की ट्रेजिडीज़ हो जाती हैं जो हम देखते हैं, सुनते हैं। और बाबा हमें कहते हैं कि तुम्हें पत्थर बुद्धि से पारस बुद्धि बनाता हूँ, लेकिन पारस बुद्धि तो दूसरी बात, लेकिन हमें पहले ये देखना है कि हम बिल्कुल ही अंधे होकर तो नहीं चल रहे। क्योंकि कई बार क्या होता है कि पारस बुद्धि तो चलो ज्ञान युक्त बुद्धि, ज्ञान के आधार से समझना, लेकिन कई बार तो लौकिक रीति से भी या समाज की रीति से भी जो समझ होनी चाहिए वो भी कई बार नहीं होती। तो हमें ये बातें अपने अंदर चेक करनी है, क्योंकि कई बार हम देखते हैं कि बाबा के बच्चे आप देखो दुनिया में भी क्या चलता है, दुनिया में जो मनुष्य स्वार्थी होता है, जो स्वार्थ के आधार से चलता है, उसको भी इतना पता है कि मुझे स्वार्थ सिद्ध करने के लिए भी लेन देन रखनी पड़ेगी, है ना। पता है कि नहीं कि अगर किसी से हम कुछ लेते हैं तो उसको देंगे तब तो अगली बार लेंगे। <laughs> इतना भी गिव एंड टेक का जो चक्र है वो भी मालूम होता है। दुनिया में क्या कहते हैं, एक कटोरी चीनी कहीं से लेकर आए पड़ोसी से मांग कर, तो फिर उस चीनी को भर कर देते हैं ताकि अगली बार मांगने में लज्जा ना आए, है ना। इतना तो कम से कम जो समाज में भी हमें मालूम होता है। लेकिन कई बार हम देखते हैं कि हम सुन तो बहुत बड़ी-बड़ी बातें रहे हैं और ज्ञान की बातें सुनते हैं, लेकिन बहुत बेसिक जिसको हम ह्यूमन वैल्यूज़ कहें वो भी बच्चों में देखने में नहीं आते। और मैं ऐसा क्यों कह रही हूँ, क्योंकि देखो बाबा जब हम कहते हैं मनुष्य के साथ संबंध निभाना, तो आप देखो कि मनुष्य के साथ संबंध निभाने की अक्ल रखना ये तो एक सामाजिक चीज़ है ना। अगर हमें मनुष्य के साथ भी जो स्वार्थी है या विकारी है उसके साथ भी संबंध निभाने का अक्ल रखना पड़ता है। अब आप सोचो कि दुनिया में तो चलो हम कहेंगे कि मनुष्य के साथ कितना भी अच्छा संबंध रखो वो कहीं ना कहीं धोखा दे देता है, तो इसीलिए मनुष्य से वैराग्य आ गया। लेकिन हम जब बाबा के बनते हैं तो क्या हम बाबा के साथ संबंध निभाते हैं, है ना? क्योंकि बाबा तो हमारी इतनी पालना करते, हमारे को इतनी बाबा श्रेष्ठ श्रेष्ठ बाप टीचर सतगुरु बनकर पालना करते, लेकिन क्या हम बाबा की पालना का भी रिटर्न देते हैं, है ना? बाबा हमें क्या कहते हैं कि बाबा की पालना का रिटर्न क्या है? बनना और बनाना। तो हमें पहले देखना है कि हम बाबा से इतनी पालना लेते हैं तो कम से कम हमारा पहला फ़र्ज़ है कि बाबा जो हमें बना रहे हैं वो हम बने, नहीं तो इतनी पालना लें और अगर उसका रिटर्न ना दें। आप देखो दुनिया में भी कहते हैं मात पिता से पालना लेते हैं तो उसका रिटर्न देना है। आप परम पिता से हम पालना लेते हैं, वो भी श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ, ऊंचे ते ऊंची पालना, तो हमें विचार करना है क्या हम उसका रिटर्न देते हैं। और बाबा हमें कहते हैं सबसे पहला रिटर्न क्या है कि हम बने और फिर बनाएं। तो पहले हमें देखना है कि क्या हम बाबा से इतनी पालना लेकर वो बन रहे हैं जो बाबा हमें बनाना चाहते हैं, या मुरली सुनते हैं, इतनी बाबा से ज्ञान सुनते हैं, ज्ञान रतन लेते, ब्राह्मण परिवार से इतनी पालना लेते और अमृत वेले सो जाते हैं।
कौन कौन है जो अमृत वेले सो जाते हैं इतनी पालना लेके, है ना? अगर अमृत वेले सो जाते हैं तो इसका मतलब क्या कि इतनी पालना लेकर रिटर्न क्या है? बाबा जो कहते हैं कि मनुष्य से देवता बनो, उस पर भी अटेंशन नहीं। या बाबा हमें कहते हैं पवित्र दुनिया के लायक बनो, तो क्या हम पवित्रता मनसा वाचा कर्मणा की पवित्रता धारण करते हैं? तन मन धन की पवित्रता धारण करते हैं? मैं अभी पीछे एक भाई से मिली तो पाँच छः वर्ष हो गए उसको किसी सेंटर जाते हैं, तो मैंने उनको पूछा और आपके आ, वो मुझे बहुत सारी बातें पूछ रहे थे, जीवन में ये विघ्न आते हैं उसको कैसे दूर करें, वो विघ्न आते हैं कैसे दूर करें। तो मैंने उनको कहा मैं तो आपको जानती नहीं हूँ, तो आप मुझे थोड़ा सा अपनी दिनचर्या और अपनी जीवन के बारे में बताएं। तो मुझे पता चला कि उनका भोजन भी शुद्ध नहीं है। तो मैंने उनको पूछा कि आपका भोजन क्यों शुद्ध नहीं है? तो कहते नहीं वो तो युगल बनाती हैं घर में और वो तो ज्ञान में नहीं चलती हैं और मैं तो बना नहीं सकता, तो इसीलिए भोजन शुद्ध की तो मैंने कभी सोचा ही नहीं। तो मैं अपने मन में सोच रही थी और मैंने उनको भी कहा कि पाँच वर्ष हो गए आपने सोचा ही नहीं भोजन शुद्ध करने का। <laughs> मैंने कहा ये भी आप कहते कि भाई हमने इतनी मेहनत की, इतना पुरुषार्थ किया, या चलो ये विघ्न था वो विघ्न था, आप तो सोचे ही नहीं, तो फिर अभी आप बाबा के पास क्यों आए हैं सल्यूशन लेने? <laughs> क्योंकि बाबा जो हमें कह रहे हैं वो तो हम बिल्कुल कर नहीं रहे। फिर उसके बाद ब्रह्मचर्य की बात की तो ब्रह्मचर्य भी नहीं है और कहते युगल नहीं मानती हैं। तो मैंने कहा ऐसे कोई मानता थोड़ी है, इतना बड़ा यज्ञ मन के मना के थोड़ी एस्टेब्लिश हुआ है, यहाँ तो हर एक को अपना पुरुषार्थ करना है। तो आप सोचो कि कई बार हम तो बाबा तो हमें मनुष्य से देवता बनने की बात कर रहे हैं, दैवी गुणों की बात करते हैं, लेकिन जो मैं ऐसा समझती हूँ वो वो सब्जेक्ट भी अलग है। पर सिर्फ हम अगर इतना भी सोचें कि हमें बाबा, देखो कोई हमें दस बार एक सामान बेचने के लिए भी फ़ोन कर देता है तो ग्यारहवीं बार मनुष्य कहता है अरे इनका फ़ोन आएगा ना इस बार ख़रीदना पड़ेगा, ये दस बार से बोल रहे हैं। <laughs> तो आप सोचो कि इतना तो एक मनुष्य को भी फील हो जाता है कि कोई दस बार से कह रहा है तो ग्यारहवीं बार वो सामान लेना पड़ेगा।
तो अब आप सोचो कि बाबा हमें रोज़ कितनी पालना, कितना प्यार, कितने वरदान दे रहे हैं और हम अपने आप से पूछें, और वो भी किसके लिए? ऐसा नहीं कि हमारे पवित्र बनने से या हमारे योग करने से बाबा को कोई लाभ होगा। सतयुग तो वैसे भी बनेगा और बाबा को तो राज्य करना भी नहीं है। लेकिन जो चीज़ अपने लिए है, अगर हम वो भी ना करें, जो मुझे मेरे, मेरी जो ऊंच अवस्था में स्थित करने वाली बातें हैं, अगर हम उस पर भी ना चलें, तो फिर आप सोचो हमारे अंदर तो मनुष्य जितना भी सेंस नहीं है ना कि हम इतनी पालना लें और बने भी ना। फिर बाबा कहते बनाना। आप देखो बाबा तो हमें बहुत बड़े बड़े नाम देते हैं, यज्ञ सेवा कहते हैं, विश्व कल्याण की सेवा कहते हैं, लेकिन मुझे तो एक बहुत छोटी सी बात समझ में आती है कि जिस बाबा से, जिस ब्राह्मण परिवार से, जिस यज्ञ से हम इतनी पालना लेते हैं, क्या हमारा ये फ़र्ज़ नहीं बनता कि हम कुछ तो वहाँ अपना तन मन धन का सहयोग दें, है ना? इतना तो हमारा फ़र्ज़ बनता है, क्योंकि ये तो एक ह्यूमन वैल्यू है ना कि कहीं से हमें इतनी पालना, इतना कुछ मिलता है तो हम भी वहाँ पर एक कुछ तो अपना सहयोग दें। लेकिन बाबा बाबा तो हमें यज्ञ सेवा कहते हैं, बाबा हमें कहते हैं इससे पुण्य का खाता मिलेगा, लेकिन मैं तो इतना ही समझती हूँ कि कम से कम हम इतनी पालना लेते हैं तो कुछ रिटर्न तो देना चाहिए, नहीं तो कर्जा चढ़ जाएगा। <laughs> तो उस भावना से भी हमें कुछ ना कुछ तो करना चाहिए। तो मैं कई बार ये विचार चलता है कि अगर एक बच्चा पालना इतनी ले, लेकिन अगर थोड़ी भी जिम्मेवारी नहीं उठाता या बच्चे को समझ ही नहीं आता कि मेरी भी कोई यज्ञ के प्रति रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो उस आत्मा को मनुष्य से देवता बनने का ज्ञान क्या, मनुष्य बनने का ज्ञान भी अभी तक ठीक से मिला नहीं है। तो ये बातें हमें अपने अंदर झांक कर देखनी है, क्योंकि देखो दुनिया में भी हम जानते हैं कि अगर किसी से कुछ लेते हैं तो कुछ तो वहाँ करना चाहिए। आप सोचो मंदिर में भी जाते थे तो वहाँ भी प्रसाद खाते थे तो कुछ ना कुछ तो चढ़ा कर आते थे ना। लेकिन आज हमें ये बात समझ नहीं आती कि इतनी पालना लेते हैं तो कुछ तो रिटर्न करना चाहिए, चाहे तन से, मन से, धन से कुछ तो सेवा करें। तो बाबा कहते हैं कि ये बातें मेरे दिल में कई बार ये बात आती है कि हम बड़ी-बड़ी बातें तो समझाते हैं, लेकिन छोटी-छोटी बातें, क्योंकि हम कई बार देखते हैं, देखो एक बार एक माता को मैंने देखा, सेवा बिल्कुल नहीं करती, है ना, या कोई भी चीज़ में कभी पूछे कि किस प्रकार कारोबार चलती है, किस प्रकार काम चलता है, कभी उसको कोई फिक्रात नहीं होते। लेकिन जैसे ही आ, पालना लेने की बात आएगी तो कहेगी साकेत से ही पालना लेनी है। तो हम कहते हैं कि आप सेवा क्यों नहीं करते, तो कहती मैं अपने स्थान पर करती हूँ। तो मैंने कहा कि आप वहाँ जब सेवा करते हैं और यहाँ पालना लेते हैं तो आपको कभी दिल में नहीं आता कि यहाँ की भी कुछ जिम्मेवारी उठाएं? तो कहती बाबा का यज्ञ तो एक ही है। हाँ, ये बात सत्य है कि बाबा का यज्ञ एक ही है, लेकिन हमें ये भी तो देखना है कि हर स्थान की जो जिम्मेवारी है वो भी किस प्रकार से चलेगी। अरे अगर हर एक व्यक्ति ये समझ ना पाए कि जहाँ से हम पालना लेते हैं वहाँ भी हमारी कोई जिम्मेवारी बनती है, तो वहाँ का कारोबार कैसे चलेगा। तो बाबा हमें ये बातें समझाते हैं, मनुष्य से देवता बनना, पवित्र बनना, अपकारी पर उपकार करना या सारी विश्व को दान देना। लेकिन हम अपने अंदर झांक कर देखें कि हम जहाँ से सब कुछ लेते हैं वहाँ ही अगर हम कुछ नहीं करते तो सारे विश्व कल्याण की क्या बात है। मैं एक बार सोच रही थी, देखो एक, एक युगल आए, तो वो जो युगल थे आपस में एक छत के नीचे रहते हैं, धन जो है एक दूसरे का उपयोग करते हैं, एक दूसरे के साथ सारी लेन देन है, लेकिन एक दूसरे के लिए शुभ भावना नहीं है। लेकिन दोनों जब क्लास सुनते हैं तो किसी तीसरे के लिए शुभ भावना की बात ज़रूर समझ जाते हैं। <laughs> तो मैं इस बात को विचार कर रही थी कि ये शुभ भावना नहीं है, ये तो फिर कुछ खास लगाव है उस तीसरी आत्मा से, जो उसके संदर्भ में तो समझ जाते हैं कि हमें वहाँ शुभ भावना रखनी है, लेकिन जब आपस में एक छत के नीचे रहते हैं तो भले ही उनके और आपके संस्कार नहीं मिलते, लेकिन शुभ भावना तो रख सकते हैं ना। तो शुभ भावना की सब्जेक्ट जो है वो घर की दहलीज के बाहर क्यों प्रैक्टिस हो रही है? <laughs> लेकिन अगर देखा जाए तो जिस बाबा के साथ हमारा सब कुछ लेन देन है, अगर वहीं पर हम समझ नहीं रख रहे तो फिर लौकिक में कैसे रखेंगे? पहले तो अलौकिक में रखें तो लौकिक में रखें तो फिर विश्व की तरफ रख पाएंगे। एक चीज़ मेरे जो मेरी समझ में आज तक आई है वो ये कि बाबा का बनने से पहले हम तिरसठ जन्म पतित दुनिया में लेते हैं।
और पतित दुनिया में क्या होता है कि मनुष्य आत्मा ह्यूमन वैल्यूज़ के साथ जब चलती है तो धोखा खाती है, है ना। तो आपने किसी का अच्छा किया लेकिन उसने रिटर्न नहीं दिया या इस प्रकार की कोई बात हो जाती है तो दुख की, धोखे की दुनिया है। तो जब हम बाबा के पास आते हैं हमारे सारे वैल्यूज़ ख़त्म हो चुके होते हैं, लेकिन बाबा हमें कहते हैं कि अब इसको दोबारा से जागृत करने की विधि क्या है। पहले हम अलौकिक जीवन में उन्हीं वैल्यूज़ को लाएं। मैं तो अभी पवित्रता या विश्व कल्याण की बात नहीं कर रही, छोटी-छोटी बातें जैसे कि सुनना, संबंध निभाना, सहयोग देना, है ना, साथ में चलना, सहना, समाना, छोटी-छोटी बातें जो हम पहले घरों में करते थे आज वो बंद हो गई घरों में। और लौकिक परिवार में कई बार ऐसा भी होता है कि एकदम से कहें कि इनके साथ आप सहयोग से चलो या स्नेह से चलो, तो कई बार वहाँ पर उस प्रकार से वो आत्मा का रिटर्न नहीं आता और दुख होता है। तो इसीलिए बाबा कहते हैं अब तुम्हें नई दुनिया में जाना है तो सबसे पहले अलौकिक जीवन में बाबा के साथ, ब्राह्मण परिवार के साथ वो वो जो मर्यादा संपन्न जीवन है, संबंध निभाने का तरीका, चाल चलन, खान पान, सब कुछ जैसा कायदे प्रमाण होना चाहिए वैसा हम चलने लगे अलौकिक जीवन में। उसके बाद हम जब अलौकिक जीवन में कायदे प्रमाण चलेंगे, अलौकिक जीवन में हम बाबा के साथ, परि ईश्वरीय परिवार के साथ जब हम संबंध निभाएंगे, तब जाकर लौकिक जीवन में भी संबंध निभाने की शक्ति हमारे अंदर आएगी। क्योंकि अगर अलौकिक जीवन में ही हम संबंध नहीं निभा पा रहे, अलौकिक जीवन में जो इतनी पालना दे रहा है अगर उसकी बात दो सुनकर सह नहीं पा रहे, तो फिर लौकिक जीवन में हम क्या ही सहते होंगे, है ना। मुझे एक बार एक माता ने कहा कि मेरी सहन शक्ति बहुत बढ़ गई ज्ञान में आने के बाद, लेकिन मैंने उसको कहा कि नहीं, मुझे तो नहीं लगता, क्योंकि आपको कुछ कहने से पहले तो हमें डर लगता है <laughs> कि ये बुरा ना मान जाए। <laughs> क्योंकि कई बार ऐसा हुआ है कि आपको कुछ कहा है और आप बहुत ज़ोर से रिएक्ट करते हो, तो मैं नहीं समझती आपकी सहन शक्ति बड़ी है। मुझे ऐसा लगता है जैसे हम डरे हुए हैं, शायद लौकिक वाले भी उस रूप से डर के ही पीछे हट जाते होंगे। क्योंकि अलौकिक जीवन में अगर आप, है ना, जो जहाँ पर आप देखो बाप, टीचर, सतगुरु बैठे हैं और जो उनके निमित्त भी बैठे हैं, वो कभी श्रीमत के विपरीत आपको कुछ नहीं कह रहे, कल्याण के लिए ही कह रहे हैं।
अगर वहाँ हम सह नहीं पा रहे, समा नहीं पा रहे, वहाँ हम संबंध नहीं निभा पा रहे, वहाँ हम ट्रस्ट नहीं रख पा रहे, वहाँ हम फेथ नहीं रख पा रहे, तो आप सोचो कि लौकिक जीवन में तो हम कैसे चलेंगे। लौकिक जीवन में तो जो आत्माएं हैं वो भी कोई श्रीमत प्रमाण चलने वाली या पवित्र नहीं है। तो सबसे पहले तो इसीलिए बाबा हमें परमधाम से प्रेरणा नहीं देते। बाबा क्या करते हैं, आते हैं और बाबा ब्रह्मा बाबा के तन में बैठते हैं, हमें ईश्वरीय पालना देते हैं और हम बच्चों को भी बाबा निमित्त बनाते हैं, एक परिवार बनाते हैं, ताकि हम आपस में श्रीमत प्रमाण संबंध में आकर और हम आपस में इस प्रकार से चल सकें कि सहना समाना, सर्वगुण, सर्व शक्तियाँ, ह्यूमन वैल्यूज़, वर्च्यूज, सब कुछ हम हमारे जो मर्ज हो गए या सुप्त हो गए वो इमर्ज हो सके। क्योंकि यहाँ पर ऐसा नहीं है कि अगर हमने कुछ सहयोग किया और मानो हमें कोई मान शान भी नहीं मिला या हमें किसी ने एक्नॉलेज भी नहीं किया, तो भी बाबा कहते तुम्हारा कोई सहयोग वेस्ट नहीं जाएगा, क्योंकि जो तुमने किया उसका रिटर्न मैं दूंगा। तो बाबा कहते यहाँ पर अगर तुम अपने सारे गुण, सारी शक्तियाँ, सारी योग्यताएं, है ना, अगर हम सफल करना यहाँ नहीं सीखेंगे तो फिर लौकिक जीवन में तो उसका स्कोप ही नहीं है, क्योंकि लौकिक में तो फिर भी सोच समझ कर करना पड़ता है, पूरी खुली दिल से चलें तो लौकिक में तो धोखा खा जाएंगे। तो इसीलिए सारी गुण शक्तियाँ डेवलप करने का प्लेटफॉर्म कौन सा है? अलौकिक। लेकिन मनुष्य क्या करता है, ज्ञान सुनता है और ज्ञान को ले जाकर अलौकिक में संबंध नहीं बनाता, पहले लौकिक में जाता है, है ना, और फिर कहता है मैं तो बहुत बड़े दिल से चला, सामने वाले ने लात भी मारी तो भी मैंने सह ली, उसके बाद भी वो रुका नहीं, उसने और दूसरी लात भी मारी। <laughs> तो अब आप सोचो कि लौकिक में तो ऐसा ही है ना कि सामने वाला जो है वो उस कायदे से नहीं चलेगा। बाबा कहते सबसे पहले अलौकिक में चलकर अपना पुण्य का खाता इतना बनाओ, अपने अंदर इतनी भरपूरता लाओ कि जब सामने वाला नहीं भी रिटर्न दे लौकिक में तो हमारा दिल ना दुखे और हम ये समझ पाए कि हाँ मुझे दाता बनना है तो मैं ये प्रैक्टिस कर रही हूँ यहाँ पर, है ना। लेकिन जो अलौकिक जीवन में ही अगर हम ईश्वरीय परिवार के साथ या बाबा के साथ ही अगर हम फ्राक दिल होकर या बाबा जो हमें शिक्षा देते हैं उस प्रमाण अगर हम नहीं चल पा रहे और सीधा जाकर हम सोचे लौकिक में ही अप्लाई करेंगे तो उस रूप से तो नहीं चलेगा। तो ये बात सबसे पहले हमें समझनी है। और फिर अलौकिक पहले, लौकिक फिर, उसके बाद आती विश्व कल्याण की बात। और कई तो शुरू कहाँ करते, ना अलौकिक ना लौकिक, सीधा विश्व कल्याण, है ना। तो सीधा विश्व <laughs> कल्याण कैसे होगा? सीधा विश्व कल्याण नहीं होता। सीधा विश्व कल्याण माना आपका जिनसे संबंध संपर्क है उनके साथ वो चलना मुश्किल हो रहा है, तो जिनको हम जानते नहीं उनके साथ हमें कंफर्टेबल फील होता है और हमें लगता है कि हाँ हम स्नेह स्वरूप शांत स्वरूप होकर उनके साथ चल रहे हैं। लेकिन नहीं, पहले तो हम अलौकिक परिवार में बाबा की सारी शिक्षाओं को धारण करें, तब जाकर लौकिक में अप्लाई करें और फिर विश्व कल्याण की बात आती है। तो जब बाबा हमें कहते हैं कि दैवी गुण, तो दैवी गुण में तो विश्व कल्याण की भी एक जो विश्व कल्याण एक बहुत बड़ा हिस्सा है। लेकिन शुरुआत कहाँ से करेंगे दैवी गुण की, है ना? बहुत समझ से कि अलौकिक परिवार में बाबा के साथ कैसे चलना है। अगर हम बाबा के साथ चलते हुए अभी इस समय पर अगर हम गुण स्वरूप शक्ति स्वरूप होकर नहीं रह पा रहे, जबकि बाबा और ब्राह्मण परिवार, बाबा तो परफेक्ट है और ब्राह्मण परिवार परफेक्ट नहीं है, लेकिन as good as it can be है। <laughs> मतलब जितना बेस्ट पॉसिबल हो सकता है उतना है। लेकिन अगर उनके साथ ही हम ज्ञान प्रेम स्वरूप शांत स्वरूप या स्नेह सहयोग की शक्ति से नहीं चल पा रहे तो लौकिक और फिर विश्व कल्याण की तो बात ही नहीं है। तो ये बात आज मेरे दिल में ऐसे आ रही थी, तो मैंने सोचा पहले यही बात सुना देती हूँ, है ना। और फिर बाबा आज हमें कहते हैं, क्योंकि देखो कई बार हम आ, जैसे अभी देखो आप लोग ऑनलाइन बैठते हो तो आप लोगों की जीवन को हम इतना क्लोजली नहीं देख पाते, लेकिन आपके चार्ट से समझ पाते है ना, और बाकी जो आप बताते हो उस हिसाब से समझ पाते हैं। लेकिन जिनको हम सम्मुख देख रहे हैं उनमें हम जब कोई चीज़ देखते हैं तो हमें मालूम पड़ता है कि ये बातें तो फिर हर एक के लिए लागू होती है ना। <laughs> क्योंकि जो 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 प्रॉब्लम्स हैं या जो आ, कमी कमज़ोरियां हैं वो तो ऑलमोस्ट सिमिलर हैं हर जगह। तो जब हम यहाँ पर देखते हैं तो मुझे आता है कि ऑनलाइन में भी मैं बातें बताऊं। और कई बार क्या होता है कि मैं आपको एक इसमें छोटी सी बात बताती हूँ। अभी पीछे एक कोई एक थे तो उनको हमने मैसेज किया, तो मैसेज किया सेंटर से, तो उनका कोई रिप्लाई नहीं आया। तो फिर आ, फिर वो थोड़ी दिन के बाद एक प्रश्न पूछ रहे थे कि मैं किसी से भी कोई बात करती हूँ तो वो मेरे से ढंग से कम्युनिकेट नहीं करते। तो मैंने उनको कहा क्योंकि आपकी कम्युनिकेशन में प्रॉब्लम है। <laughs> तो कहते हैं कम्युनिकेशन में कैसे प्रॉब्लम है? तो मैंने कहा मैंने नहीं देखा कि सेंटर से कोई मैसेज जाता हो तो आप रिस्पॉन्ड करते हो। तो आप जब रिस्पॉन्ड नहीं करते हैं तो हमें समझ में आता है कि आपके कम्युनिकेशन में प्रॉब्लम है, क्योंकि अगर आपका कम्युनिकेशन एक्यूरेट होता तो यहाँ भी आप रिस्पॉन्ड करते हैं ना, आप रोज़ क्लास करते हैं, तो अगर मैसेज जाता है और आप रिस्पॉन्ड ही नहीं करते हैं तो हमें मालूम पड़ता है कि इनके अंदर ये समझ नहीं है कि कब मुझे रिस्पॉन्ड करना है। तो इसीलिए जब ये ये अलौकिक जीवन में हाल है तो लौकिक में भी आप ये करते होंगे। <laughs> तो इसी कारण से सामने वाला भी आपकी बात को उसी तरह से ले रहा है। तो वो मुझे कहते हैं मुझे तो ये बात अपने बारे में कभी ऑब्ज़र्व ही नहीं हुई। तो मैंने कहा ये भी अच्छी बात है कि हम आपको बता रहे हैं तो आप समझ पा रहे हैं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि बताने पर भी वो बात को उल्टे रूप से कोई ले लेता है। तो वो कहते कि नहीं मैं इस पर काम करूँगी और अब से ये गलती यहाँ भी नहीं होगी और कहीं भी नहीं होगी। तो आप देखो कि इवन जब हम फ़ोन पे भी कम्युनिकेट करते हैं या वैसे भी करते हैं तो कई बातें नज़र आती हैं कि आत्मा जो है उसका पार्टिसिपेशन किस प्रकार का है या कैसा है। या कई बार ऐसा होता है कि हम किसी को पूछते हैं कि आप कैसे हैं, तो वो लिख देते हैं हाँ हम ठीक हैं और फुल स्टॉप लगा देते हैं, उसके आगे ये नहीं पूछते कि आप लोग कैसे हो। <laughs> तो हमें समझ में आता है कि अगर ये <laughs> बाबा के घर में इस प्रकार से चलते हैं तो फिर बाहर भी यही होता होगा कि किसी ने आपको पूछा आप कैसे, आपने बता दिया कि हम तो ठीक हैं, आपने ये तो पूछा ही नहीं कि सामने वाला ठीक है या नहीं है। तो अगर इस प्रकार से हम चलेंगे तो लौकिक में संबंध कैसे रहेंगे। तो हम ये जो बातें हैं क्यों समझा रही हूँ आज, क्योंकि बड़ी-बड़ी बातें हम रोज़ करते हैं, मैं भी आपको बड़ी-बड़ी बातें सुना देती हूँ, लेकिन छोटी-छोटी बातें ही अगर नहीं आती, या आप, मैं बहुत छोटी सी एक बात कहती हूँ, सुनने की कला। आप देखो बाबा हमें कहते हैं मुरली सुनो, लेकिन मैंने अपने जीवन में देखा कि मुरली सुनने से भी, मुरली सुनना और मुरली में जो बाबा कहता है वो सुनना तो एक बात है, लेकिन जनरली भी सुनने की कला हमारे अंदर कहाँ है, है ना। अगर हम और अगर सुन ही नहीं सकते, कम्युनिकेशन कैसे होता है? सुनना और बोलना। अगर हमें सुनना नहीं आता, अगर हमें मुरली सुनना नहीं आता, तो हमें बात सुनना कैसे आएगा? आएगा?
तीन पेज की मुरली चली, मुझे कुछ सुनाई नहीं दिया, तो सामने वाला जब मेरे पसंद की बात नहीं कर रहा <laughs> तो मुझे सुनाई देगी, है ना। मुरली तो मुझे पसंद भी है, तब भी अगर मुझे सुनाई नहीं देती तो फिर सामने वाला जब मेरे पसंद की बात नहीं कर रहा तो मुझे नेचुरल है कि सुनाई नहीं दे रहा। और अगर सुनाई ही नहीं दे रहा तो वो जो कह रहा है और मैं जो उसका उत्तर दे रहा हूँ वो उल्टा जा रहा है। तो जब वो उल्टा जा रहा है तो कम्युनिकेशन में प्रॉब्लम्स तो होंगी। तो बाबा हमें कहते हैं कि जब हम बाबा के पास आते हैं तो बाबा के साथ और ईश्वरीय परिवार के साथ चलते हुए हमें बहुत सारे गुण शक्तियाँ डेवलप करने हैं जिनको हम अप्लाई करेंगे लौकिक में या है ना दुनिया के सेवा में। सेवा तो हम विश्व कल्याण के लिए करते हैं और लौकिक में हम कर्म बंधन काटते हैं, लेकिन उस क्षेत्र में अप्लाई करने के लिए वो योग्यताएं या गुण शक्तियाँ डेवलप कहाँ होंगे। अब मुरली ही अगर हम ध्यान से नहीं सुन सकते हैं और मुरली सुनते हुए हमें बात समझ में नहीं आती तो सामने वाली आत्मा जब कोई बात कह रही है तो उसकी भावना को हम समझ पाएंगे क्या? कभी नहीं समझ पाएंगे। तो इसीलिए बाबा हमें ये बहुत छोटी-छोटी विधियाँ सिखाते हैं और, और जो बाबा हमें श्रीमत देते हैं, अगर हम उस श्रीमत प्रमाण चलें तो हमारी पर्सनालिटी में चेंज आता है, है ना। क्योंकि हमारी अभी जो आसुरी या पतित पर्सनालिटी है, उस पतित को पावन बनाने के लिए हमें पावन से संबंध रखना पड़ेगा। और अगर हम सोचें कि इस पतित पर्सनालिटी को हम पतितों के बीच ठीक कर लेंगे, वो नहीं होगा। हमें पहले पावन से संबंध रखना पड़ेगा और पावन के साथ संबंध रखते हुए जब हम पावन बनेंगे तो हम पतितों के साथ पावन होकर चल सकते हैं, है ना। फिर भले ही कैसा भी कोई रहे हम चल सकते हैं। इसीलिए तो बाबा कहते हैं ना कि मेरी याद से, मेरी श्रीमत पर चलकर जब आत्मा का पेट भरा होता है <laughs> तो वो कैसे चलती है लौकिक में? कमल पुष्प समान, क्योंकि उसको वहाँ से कोई विकारों की लेन देन के आधार से उसका संबंध नहीं है। लेकिन अगर हमारे कॉन्टेक्स्ट लाइफ का अभी तक अलौकिक नहीं बना है, हमारा लेन देन बाबा से और ईश्वरीय परिवार से नहीं है, तो फिर नेचुरल है कि लौकिक में एक्सपेक्टेशंस ख़त्म नहीं हो सकती। और फिर उस कारण से, उन एक्सपेक्टेशंस के कारण जो प्रॉब्लम्स आती हैं, विघ्न आते हैं, वो भी कैसे ख़त्म होंगे। और सेवा तो भूल ही जाओ, क्योंकि देखो सेवा में तो एक होती है कि आ, आप स्वीट बन के हैं, सामने वाला स्वीट बन के हैं, तो वो लगता है जैसे हम सेवा कर रहे हैं, लेकिन कई बार वो भी इसलिए है क्योंकि वो भी प्यार से चल रहे हैं, आप भी प्यार से चल रहे हैं। लेकिन जब सेवा में एक्चुअली आप वो परिस्थितियाँ एनकाउंटर करते हैं जहाँ पर आपकी, है ना, क्रोध को या देह अभिमान को कोई ट्रिगर कर रहा है, तो बिल्कुल से सेवा से हट जाते हैं, है ना। मुझे याद है एक कुमार भाई था छोटा, तो एक बार उसकी माता जी, उसकी माँ ज्ञान में चलती, तो पर्चे बांटने के लिए माँ और बेटा दोनों गए। तो पार्क में पहले दो चार पर्चे जब किसी को दिए तो उस कुमार को लेने वाले ने thank you बोला, तो उसको बड़ा अच्छा लगा कि अच्छा लोग thank you बोल रहे हैं, तो बड़ी खुशी से पर्चे देने लगा। लेकिन चौथे पांचवें पर्चे के बाद किसी ने वो पर्चा मुंह पे ही फाड़ दिया <laughs> लिया और फाड़ दिया, और फिर चार बातें भी उसको सुना दी। तो जब उसको बातें सुना दी तो वो अपनी माँ को कहता है हमें नहीं करना है ये सब, चलो मम्मी घर चलो, है ना। तो उसकी मम्मी कहती क्यों घर चलो, ईश्वरीय सेवा है, हमें करनी है ना। तो कहते नहीं, जब इनको कदर ही नहीं है तो हमें क्यों करनी है। <laughs> तो फिर उसकी मम्मी ने उसको समझाया कि हमें इसलिए नहीं करनी कि इनको कदर है या नहीं, हमें इसलिए करनी है क्योंकि बाबा ने कहा है। तो कहते नहीं बाबा ने कहा है तो बाबा इनको भी समझाए ना कि ये प्यार से उस पर्चे को ले। तो अब आप देखो कि क्या होता है कि सेवा में जब हम अलौकिक में सहन नहीं कर सकते, लौकिक में सहन नहीं कर सकते, तो सेवा में सहन कैसे करेंगे, है ना। और बाबा कहते हैं सेवा में तो धूप छाँव सर्दी गर्मी मान अपमान, है ना, हानि लाभ निंदा स्तुति सब सहन करना पड़ता है। अब आप विचार करके देखो, कई बार हमें ऐसा लगता है सेवा में क्यों सहन करना पड़ेगा, है ना, सेवा तो अच्छी चीज़ है। आपको ऐसा तो नहीं लगता आप सेवा करेंगे तो लोग आपको फूलों का हार चढ़ाएंगे <laughs> है ना, ऐसा लगता है। कई बार आइडिया ऐसा होता है कि हम सेवा करेंगे तो ईश्वरीय सेवा में तो हमें बहुत वाहवाही मिलेगी और हर तरफ से सहयोग मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं होता। जब आप श्रेष्ठ कर्म करने जाते हैं, पुण्य का खाता बनाने जाते हैं, तो बाबा कहते हैं ना, मान अपमान, धूप छाँव, सर्दी गर्मी, निंदा स्तुति सब कुछ सहना पड़ता है। और जब आप वो सह वो कैसे सहेंगे? ईश्वरीय सेवा के लिए सहन शक्ति डेवलप करने के लिए पहले तो आपको अलौकिक परिवार के साथ चलना आना चाहिए। अगर परिवार के साथ ही नहीं चल सकते, ना अलौकिक ना लौकिक, तो फिर ईश्वरीय सेवा तो तीसरी चीज़ है। तो इसीलिए आज बाबा दैवी गुण की बात कर रहे थे, तो मुझे आया कि पहले हम जो ह्यूमन वैल्यूज़ हैं उसकी तो बात करें कि जैसे दुनिया में आप देखो एडजस्ट करना या कोऑपरेट करना हद में, है ना। बेहद की बात भी नहीं हो रही है, हद में भी एडजस्ट करना, कोऑपरेट करना या सहना, ये बातें भी हम जब तक अलौकिक परिवार के साथ संबंध में नहीं समझेंगे। या आप देखो परख शक्ति, निर्णय शक्ति भी, आप लौकिक में भी क्या होता है, कई बार आपको परख शक्ति, निर्णय शक्ति चाहिए। कोई आपको किसी के बारे में उल्टी बात कहता है, है ना, होता है ईर्ष्यावश बहुत लोग उल्टी बात सुनाते हैं। अब आपको वहाँ क्या चाहिए? परख शक्ति चाहिए। कि आप देखो कई बार ऐसा होता है अपने बच्चे के बारे में कोई आकर उल्टी बात सुनाता है, है ना, और माता पिता उसको पीटना शुरू कर देते हैं। <laughs> क्यों? क्योंकि वेरीफाई नहीं करते। तो बाबा हमें कहते हैं कि लेकिन अलौकिक में भी पहले तो हमें, आप देखो अलौकिक में भी हम जिनके साथ संबंध संपर्क में आते हैं, चलते हैं, हमें वहाँ भी, या बाबा पर कोई हमें कहता है नहीं Brahma Kumaris में ये होता है, वहाँ ये होता है, तो हमें वहाँ पर समझना होता है कि मेरा अनुभव क्या है, है ना, या मेरा, मुझे, मैं जो आज चल रहा हूँ तो मेरे अनुभव की नींव क्या है, और क्या मेरे अंदर उतनी परख शक्ति, निर्णय शक्ति नहीं है। और अगर यहाँ अलौकिक में निर्णय शक्ति, परख शक्ति नहीं है तो फिर लौकिक में कैसे होगी और सेवा में कैसे होगी, है ना। तो बाबा हमें इसीलिए कहते हैं कि सारे गुण, सारी शक्तियाँ हमें पहले तो अलौकिक जीवन में बाबा के साथ और जिस ईश्वरीय परिवार को बाबा ने हमसे जोड़ा है उसके साथ हमें हर चीज़ को चेक करके चलना होता है। क्योंकि अगर हम परख शक्ति, निर्णय शक्ति अलौकिक में नहीं रख सकते, देखो अभी कोई अगर आकर उनके बारे में उल्टी बात सुनाए जो आप, जिनको आप जानते हैं, जिनके साथ आप संबंध संपर्क में रहते हैं अलौकिक परिवार में, और कोई कहे, जैसे मुझे अभी कोई पूछ रहे थे कि कोई फलानी बात सुन लेते हैं हम, कोई न्यूज़ सुन लेते हैं, तो फिर उस बात पे कैसे रिस्पॉन्ड करें। तो मैंने कहा अपने अंदर झांक कर देखो आपका अनुभव क्या कहता है, है ना। क्योंकि जब हमने आत्मा को पहचाना, बाबा को पहचाना, तो किस आधार से पहचाना? किसी दूसरे को पूछने गए थे क्या, है ना? अपने अनुभव से चेक किया ना। तो अगर ये बात झूठी है आपके अनुभव की, तो हो सकता है आत्मा और परमात्मा को भी आपने झूठा पहचान लिया हो। <laughs> तो इसीलिए अपनी ये जो बुद्धि है ना, जो बाबा हमें तराजू का चित्र दिखाते हैं और कहते हैं इस बुद्धि का प्रयोग करो, तो अलौकिक जीवन में परख शक्ति भी रखनी पड़ती है, निर्णय शक्ति भी, सहन शक्ति भी, सर्व गुणों के साथ, सर्व शक्तियों के साथ चलें, तब तो लौकिक की या विश्व कल्याण की बारी आएगी। अच्छा, कोई क्वेश्चन पूछ रहे हैं?
अच्छा, कल बात बिगड़ गई थी, आज सुबह ठीक कर ली मंथन सुन के। अच्छा है ना, तो जब आप ज्ञान सुनते हैं तो नेचुरल है कि करेक्शन भी होती है, हम लोगों की भी होती है। जब हम ज्ञान सुनते हैं तो हम देखो कई बार क्या होता है, आपके गलत कर्म का भी राइट रिजल्ट आ रहा है <laughs> ऐसा भी होता है। और कई बार ठीक करते हैं तो भी गलत रिजल्ट आ रहा है। तो रिजल्ट से तो चेक नहीं कर सकते, तो चेक कैसे करेंगे? तो चेक करते हैं बाबा की मुरली से। तो जब हम मुरली सुनते हैं तो हमारे को फिर वो चेकिंग होती है कि हम क्या कर रहे हैं, ठीक कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, और फिर चेक और चेंज करना होता है। अच्छा, ओम शांति।